तो प्यारे छात्रों, आज हम लोग class 10th के लिए साइंस का मतलब <clears throat> वन शॉट में मतलब 2011 से लेके हम लोग 2018 तक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर लेते हैं। <clears throat> और हमने ऑफलाइन में 2022 के लेकर 18 तक ले लगभग किया है, लेकिन यहाँ पे वीडियो अपलोड हो जाएँगे। तो मैं पहले शुरू से करता हूँ 2011 से। पहले पैटर्न क्या था, ऑब्जेक्टिव कम हुआ करते थे, लेकिन वो क्वेश्चन भी आज के लिए इंपॉर्टेंट है। तो पहले चलिए कुछ क्वेश्चन देख लीजिए जो आपसे पूछा जा रहा है, इसका आंसर करना है आपको। छोटे छोटे प्रश्न हैं लेकिन इंपॉर्टेंट है। चलिए सारे क्वेश्चन क्या है, सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही है, ये आपको करने चाहिए। पूछा है कि वह कौन सी धातु है जिसे चाकू से काटा जा सकता है। आजकल इसी प्रश्न को क्या पूछता है कि ऑब्जेक्टिव पूछ लेता है। तो हम लोग <clears throat> सोडियम और पोटेशियम और लिथियम को चाकू से काट सकते हैं, मुलायम धातु होता है। हीरा किस तत्व का प्रूफ है? तो कार्बन का प्रूफ है। आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग में तत्व क्या नाम है? तो प्रथम वाले को हम लोग क्या बोलते हैं? क्षारीय धातु बोलते हैं। दूसरे वाले को क्षारीय मृदा धातु बोलते हैं। और ये दिया है कि संतुलित कीजिए समीकरण को। अगला सवाल है कि लोहा ऑक्सीजन से होकर क्या बनाता है, बताएँगे आप? तो याद रखिए धातु <clears throat> जो होते हैं ऑक्सीजन से ऑक्सीजन से संयोग करके धातु ऑक्साइड बनाते हैं। तो लोहा क्या बनाएगा? लौह ऑक्साइड बनाएगा। <clears throat> चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। हरे पौधे किस घटक के अभाव में प्रकाश संश्लेषण संभव नहीं है? तो देखिए हरे पौधे में, हरे पौधे में अगर क्लोरोफिल नहीं होगा तो संभव नहीं है, फोटोसिंथेसिस नहीं होगा वहाँ पे। ठीक है, वहीं यानी पर्णहरित यानी क्लोरोफिल नहीं हो तो नहीं हो पाएगा। अगला सवाल है <clears throat> दो तंत्रिकाओं के मध्य में मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं? तो साइनेप्स यानी सिनेप्स कहते हैं। इंग्लिश में साइनेप्स और हिंदी में सिनेप्स हम लोग बोलते हैं। मनुष्य में चीनी के पाचन का हार्मोन में कौन सहायक है? चीनी के पाचन, अगर हमारे शरीर में शुगर के पाचन में इंसुलिन जो होता है वो सहायक होता है। और याद रखिएगा मनुष्य में अगर इंसुलिन की कमी <clears throat> हो जाए तो हमको मधुमेह यानी डायबिटीज रोग होता है। तो ये चीनी के पाचन करने में, सुक्रोज के ग्लूकोज, सुक्रोज के पाचन करने में, ग्लूकोज को नियंत्रण करने में ये इंसुलिन नामक हार्मोन सहायता होता है। तो आठ का आंसर क्या याद रखेंगे? इंसुलिन। मनुष्य की मनुष्य की कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? बताइए फटाफट क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, इसका इसका पुनः सही बताया, इसका आंसर होता है तेईस जोड़ा या छियालीस, पूरा पूरा छियालीस या जोड़े में बोले पेयर में तो तेईस पेयर आप याद रखेंगे। <clears throat> और सवाल है अपना, चलिए श्वसन कैसी अभिक्रिया है? श्वसन कैसी रासायनिक अभिक्रिया है? तो दस का आंसर हो जाएगा श्वसन एक क्या है? दहन, द, श्वसन एक दहन रासायनिक अभिक्रिया है। श्वसन कैसी रासायनिक अभिक्रिया है? दहन अभिक्रिया है। ओम के नियम में किसका मान अचर होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन नहीं है। तो ओम के नियम में टेम्परेचर जो होता है, ताप जो होता है अचर होता है। ताप से टेम्परेचर से कोई फिक्स नहीं होता, ताप वहाँ पर अचर होना चाहिए। स्पर्श दूरी की न्यूनतम दूरी क्या है? पच्चीस सेंटीमीटर है। बायोगैस का प्रमुख घटक क्या है? तो मीथेन, मीथेन क्या है? बायोगैस का एक प्रमुख घटक है।
वन संरक्षण का एक प्रमुख उपाय बताइए। तो ये तो बिल्कुल इसको लिखने वाला क्वेश्चन है। वन संरक्षण के लिए अच्छा उपाय कुछ भी बता सकते हैं कि वन को हम लोग वन में अपना सुरक्षित रहे। तो इसका सबसे अच्छा उपाय होगा कि वृक्षारोपण कीजिए या पुनर्रोपण, वृक्षारोपण हो जाएगा। चलिए, तो ये देखिए पहले ऐसे पेपर हुआ करता था, अब देखिए इसी को क्या किया गया, अब सब अब अभी आपके लिए अब अस्सी ऑब्जेक्टिव बना दिया गया है। तो जितने अपने क्वेश्चन किए सारे के सारे इंपॉर्टेंट है और इसको देखिए कितने नंबर भी मिलेगा आपको जस्ट आगे थोड़ा। चलिए ये क्वेश्चन का आपको आंसर करना है, ये जितने आपको लघु उत्तरीय प्रश्न दिख रहे हैं सारे के आंसर आपको करना है। चलिए आपने देख लिया, सारे क्वेश्चन आपने देख लिया। हाँ चलिए अब क्या है क्वेश्चन अपना उनतीस <clears throat> पूछ रहा अत्यधिक व्यायाम के समय शरीर में क्रैम्प होने लगते, दर्द होने लगता है ना मांसपेशियों में, क्योंकि वहाँ पर आपने जब पाइरुवेट के विखंडन में आप तीन प्रोसेस पढ़े होंगे, एक में वायु जाता है तो उसमें ग्लूकोज अति उसमें ज़्यादा एनर्जी बनता है, एटीपी बनता है, एक में कम हवा जाता है वहाँ पर दर्द होता है <clears throat> क्योंकि वहाँ पर लैक्टिक एसिड होता है, और एक पर वायु जाता ही नहीं है तो वहाँ पर एथेनॉल बनता है। तो ये आपको छोटे छोटे इसके आंसर लिखना है, सारे क्वेश्चन को करा पढ़ा दिया गया है। <clears throat> ऑनलाइन यूट्यूब पर नहीं पढ़ाया हूँ, लेकिन मेरा ऑफलाइन कोचिंग हुआ है। तो जो भी बच्चे नए विद्यार्थी और वीडियो को देख रहे हैं आप, तो बिल्कुल इस प्रश्न का अभ्यास कीजिए, अपने नोट्स जो आपने बनाया होगा। इस साल से <clears throat> नया सेशन आने वाला है तो उसमें आपको शुरू से पढ़ाया जाएगा, फिर आपका एक भी डाउट नहीं बचेगा। जब हम पढ़ाएंगे तो पूरा आपको उसमें पूरा ना आपको ऑब्जेक्टिव बचेगा ना आपका सब्जेक्टिव, सबको सबको आपको बेहतरीन भाषा में याद रहेगा। अभी थोड़ा समय कम है, लेकिन अभी आपको जो समय बचा है आठ दस दिन, तो यही सब करने की जरूरत है और ये आपके फर्स्ट डिवीजन के लिए काफ़ी है। चलो अब क्वेश्चन करते हैं ऑब्जेक्टिव। पहला सवाल है कि हीलियम कैसा तत्व है, तो हीलियम क्या है, एक अक्रिय गैस है, तो आपका ए सही हो गया। दो नंबर देखिए, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का अनुपात का परमाणु संख्या का अनुपात क्या होता है, तो जल में पर हाइड्रोजन कितना होता है, एच टू फार्मूला होता है एच टू ओ, तो एच हाइड्रोजन दो और ऑक्सीजन एक, तो दो अनुपात एक हो जाएगा। चलिए इसका क्या दो अनुपात होगा, क्योंकि फार्मूला आपका होता है H H two O, hydrogen दो और ऑक्सीजन एक, तो two is to one ratio आ जाएगा इसका। <clears throat> आवर्त सारणी में कितने आवर्त हैं, आठ होते हैं भाई, नहीं आवर्त आवर्त सात हैं, सात पीरियड होते हैं ना, पीरियड सात होते हैं। सिलिका क्या है, तो सिलिका एक उपधातु है। सिलिका क्या है, सिलिका एक मेटल तो नहीं है और धातु भी नहीं है। सिलिकॉन होता तो उपधातु कहते कि ना हम लोग, तो सिलिका को हम लोग इनमें से कोई नहीं मारेंगे। सिलिकॉन उपधातु है, सिलिका उपधातु नहीं है, सिलिका अलग चीज होता है।
देखिए इसको तो हमने <clears throat> टेबल में आपको भी नहीं मिलेगा कि सिलिका क्या है। सिलिकॉन मिलता है कि सिलिकॉन क्या है, अपना उपधातु है। सिलिका क्या है, <clears throat> मिश्र धातु हो सकता है सिलिकॉन, तो इसको हम लोग आप लोग उपधातु मत कीजिएगा, <clears throat> लेकिन कहीं कहीं पे शायद इसको उपधातु दे रखा है। ठीक है, इसको थोड़ा ध्यान में रखिएगा। सिलिकॉन पूछे तो उपधातु मारेंगे, सिलिका तो ना धातु में आता है ना धातु में आता है। थोड़ा इसको आप गूगल भी कर लीजिएगा, अपने एक बार पीरियड टेबल चेक कर लीजिएगा। और सिलिकॉन होता तो हम उपधातु कहते हैं। चलिए पूछ रहा है कि माइनस ओ एच किसका क्रियाशील समूह है, किसका ये मतलब फंक्शनल ग्रुप है। फंक्शनल ग्रुप को बोलते हैं हम हिंदी में क्रियाशील समूह मूलक। किसका ये बताइए, जल्दी बताइए, पाँच का आंसर क्या होगा। चलिए बिल्कुल सही है आपका आंसर इस बार। ये एल्कोहल का है, वही चीज़ देखिए अल्कोहल कीजिए। प्रकृति में ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है, तो भाई संयोजन क्रिया से, प्रकाश संश्लेषण से, अपघटन से, तो संयोजन यहाँ पर प्रकाश संश्लेषण से बिल्कुल फोटोसिंथेसिस अगर नहीं होता तो ऑक्सीजन का आदान प्रदान नहीं होता, क्योंकि इसमें क्या है ऑक्सीजन निकलता है और हम लोग अपने नाक से सी ओ टू छोड़ते हैं श्वसन में, तो ये बिल्कुल सही है। पौधों में श्वसन की क्रिया के अंतर्गत एडीपी, चलिए सवाल नंबर ये है, पौधों में श्वसन क्रिया के अंतर्गत एडीपी यानी एटीपी टूटने पर, एडीपी एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट फॉस्फेट टूटने पर कितनी ऊर्जा मुक्त होती है, बताइए फटाफट। छः का सात का आंसर बताइए। चलिए ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा तीस दशमलव पाँच किलो जूल प्रति मोल। ठीक है, मानव हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं, बहुत बार क्वेश्चन को पूछा गया है इसको, चार कोष्ठक होते हैं। मानव हृदय का औसत प्रकुंचन कितना होता है, हम लोग का एवरेज कितना, अपना जो हृदय, जो अपना हृदय अप डाउन का थी सिकुड़ता फैलता है, प्रकुंचन मतलब जो धड़कता है हृदय, और कितना उसका हार्ट रेट क्या है। तो चलिए इसका आंसर हो जाएगा एक सौ बीस एम एम एच जी, ठीक है ना, ये याद रखिएगा एक सौ बीस एम एम एच जी। पूछ रहा है कि पौधों में वाष्पोत्सर्जन किस भाग में होता है, दस के आंसर करिए तो फटाफट, दस के आंसर कीजिए पहले आप। तो चलिए दस के आंसर क्या हो जाएगा, दस के आंसर हो जाएगा पत्तों में। वाष्पोत्सर्जन का मुख्य भाग क्या है, कौन सा भाग होता है, तो पत्ता होता है। कृत्रिम वृक्क, थोड़ा सीधा कर लीजिए, चलिए कृत्रिम वृक्क जो आर्टिफिशियल किडनी होती है, वृक्क होता है, अपशिष्ट पदार्थों का रुधिर से अपवहन द्वारा पृथक्करण करता है, किसका, नाइट्रोजन का, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का कि कार्बन का, कि इनमें से सभी। चलिए ग्यारह क्या हो जाएगा, ग्यारह का हो जाएगा।
ठीक है, नाइट्रोजन का जो भी नाइट्रोजनी वेस्ट पदार्थ, अपशिष्ट पदार्थ शरीर में जमा होता है तो उसको हम लोग जो डायलिसिस करते हैं उसमें से हमारा ये नाइट्रोजनी पदार्थ क्या होता है, बाहर निकल जाता है। हाइड्रा और में प्रजनन किस विधि से? हाइड्रा और ईस्ट में मुकुलन होता है, ठीक है, मुकुलन होता है। लेकिन याद रखिएगा हाइड्रा जो होता है ये रीजनरेशन, पुनरुद्भवन भी करने की कैपेसिटी रखता है। किसी माध्यम में अपवर्तनांक म्यू का मान क्या होता है, तो sine I by sine R आपने पढ़ा होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर हंड्रेड परसेंट राइट है। दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण लगता है, तो भाई ये अवतल लगता है। कौन सा होता है? अवतल दर्पण। स्पेक्ट्रम किस रंग का किरण का झुकाव अधिक होता है, तो सबसे अधिक झुकाव होता है बैगनी का, और सबसे कम झुकाव पूछेगा तो याद रखिएगा लाल का। सबसे कम पर रंग तरंग दैर्ध्य किसका होता है, तो बैगनी का। सबसे अधिकतम तरंग दैर्ध्य किसका होता है, तो लाल का। और वायुमंडल में किसका परिकिरण ज़्यादा होता है, तो आप याद रखिएगा नीला रंग का। ये सारे तीनों जो भी मैं नाम लिया हूँ सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए अब अगला सवाल है पंद्रह नंबर, विद्युत फ्यूज विद्युत धारा किस प्रभाव पर कार्य करता है, किस प्रभाव पर कार्य करता है? सोलह का आंसर बताइए। तो इसका मैं आंसर भी मिलाता चल रहा हूँ, आंसर की इसके जो पीछे दिया है मैं आंसर से भी थोड़ा देखते चल रहा हूँ, कहाँ कहीं क्वेश्चन का डाउट तो नहीं है। तो एक क्वेश्चन में डाउट था सिलिका वाला, उसको थोड़ा देख लीजिएगा। और ये उष्मीय ऊर्जा पर कार्य करता है, ये किस ऊर्जा पर कार्य करता है? विद्युत फ्यूज, विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के उष्मीय ऊर्जा उष्मीय ऊर्जा के प्रभाव पर कार्य करता है। किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए सूत्र कौन सा लगाएंगे आप? चलिए अब बहुत कम क्वेश्चन है इसमें, पहले इतना ही पूछा जाता था। सत्रह का आंसर बताइए। मैं इसका आंसर भी आपके साथ मिलाते चल रहा हूँ। सी, तो चलिए फार्मूला इसका सी दिया है, आप देख लीजिएगा। और भी बराबर I R formula होता है तो वहाँ से आई अगर निकालेंगे तो बिल्कुल सही हो जाएगा। डायनामो में किस प्रकार की धारा निकलती है, डायनामो में कौन सा धारा निकलता है बताइए? दृश्य धारा, एसी की डीसी की दोनों। अठारह नंबर क्वेश्चन है, एक्स भी ट्रिपल आई, अठारह का बताइए। तो इसका हो जाएगा सी दोनों, उसमें डायनामो में एसी डीसी दोनों चलता है, तो इसका हो जाएगा दोनों धाराएं, यानी प्रत्यावर्ती धारा भी और दृश्य धारा भी, यानी यानी डीसी भी और एसी भी। डेंगू उत्पन्न करने वाला मच्छर किस तरह जल में रहता है? सोलह, अठारह, उन्नीस का बताइए। पहले बीसी क्वेश्चन पूछे जाते थे, आज आपको पता है कि अस्सी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये क्वेश्चन नंबर कितना है अपना? उन्नीस। उन्नीस का हो जाएगा साफ जल में। डेंगू जो पैदा, डेंगू पैदा करने वाले, देखिए मलेरिया अलग है, डेंगू अलग है। डेंगू पूछेगा तो साफ जल में और मलेरिया वाला पूछेगा तो उसको रखिए गंदे जल में, ठीक है ना। तो डेंगू जो पैदा करता है मच्छर वो किस जल में रहता है? साफ जल में होता है मच्छर रहता है वो। निम्नलिखित में कौन सा बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है? लकड़ी, गोबर गैस, कोयला, ये सब तो लगता है, लेकिन शायद मेरे को हिसाब से जो न्यूक्लियस एनर्जी है, नाभिकीय एनर्जी है, वो नहीं होना चाहिए। तो बीस का हो जाएगा सी, बिल्कुल सही है।
तो हमने ऑब्जेक्टिव पूरा कर लिया और क्वेश्चन आंसर भी इसका हमने देख लिया था, आपसे उसका डिस्कस कर लिया था। अब हम लोग बात करते हैं 2012 के प्रश्न आंसर पर। तो 2012 का आपको प्रश्न दिख रहा है यहाँ पर। पहले देखिए, पहले बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन मिलेगा, छोटे छोटे जो लिखने वाला आता था पहले ऑब्जेक्टिव, अब उसको ऑब्जेक्टिव में दिया है। प्रकाश के प्रवर्तन के कितने नियम है? तो दो नियम है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, कह रहे दृष्टि धारा के कुछ स्रोतों का नाम बताइए कि दृष्टि धारा मतलब डीसी कहाँ कहाँ से निकलता है उसका नाम बताइए। तो देखिए दृष्टि धारा कहाँ से निकलता है भाई? बैटरी से निकलता है और कहाँ से निकलता है? और जनित्र यानी जनरेटर से निकलता है, ठीक है। जनरेटर और आप बैटरी दो याद रख सकते हैं इसका आंसर। हमें वन से, हमें वन एवं वन्य जीव का संरक्षण क्यों करना चाहिए भाई? तो प्राकृतिक संतुलन बना रहे इसीलिए करना चाहिए कि प्राकृतिक संतुलन बना रहेगा, इसके लिए करना चाहिए। मनुष्य की कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या क्या है? अभी जस्ट हमने करा था तो छियालीस होता है और जोड़े में बोले तो तेईस जोड़ा होता है। मनुष्य हाँ पाँचवा नंबर, विद्युत धारा का सही मात्रा क्या होता है? विद्युत धारा कैसे मात्रा का पढ़े होंगे, विद्युत धारा कैसे मात्रा का एम्पियर होता है और आवेश कैसे मात्रा क्या होता है? कुलम होता है। गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या बीस सेंटीमीटर है तो इसकी फोकस दूरी क्या होगी? तो वक्रता त्रिज्या का आधी होती है तो दस सेंटीमीटर हो जाएगा। अब अगला सवाल है, गोलीय दर्पण दो मीटर फोकसांतर वाले उत्तल लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए। तो बिल्कुल बिल्कुल आप इसको फार्मूला से बना लीजिएगा, इसका आ जाएगा आपका प्लस में आएगा ज़ीरो दशमलव पाँच डी आएगा। फार्मूला से बनाइएगा, बन जाएगा सवाल ये। इथेनॉल की संरचना सूत्र लिखिए। तो पहले सूत्र लिखने के लिए आता था तो इसका <clears throat> ethanol का मैं पहले आपको फार्मूला बताता हूँ। हम्म, सवाल क्या पूछे तो पहले इथेनॉल का संरचना सूत्र बोला था, इसका संरचना सूत्र हो जाएगा C two H five O H, C two H five O H, याद रखिएगा। हरित लवक किस भाग में प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है? हरित लवक के किस भाग में, यानी हरित लवक जो होता है क्लोरोप्लास्ट के किस भाग में होता है? तो प्रथम भाग में इसका ये प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है। अब सवाल है रक्त के जमने यानी थक्का के क्या कारण है, रक्त क्यों जमता है भाई? तो रक्त के जमने का मुख्य कारण क्या होता है? उस, उसमें उपस्थित प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स से ही ब्लड में खून का थक्का बनता है। अगला सवाल है कि मानव के वहन में, वहन तंत्र में घटक कौन कौन से है? तो मानव के वहन तंत्र में घटक कौन सा है? पहले तो रुधिर है यानी ब्लड है, और लसिका है, लिम्फ और ब्लड दोनों है इत्यादि और कुछ भी है, लेकिन पहले इतना ही लिखना होता था, अब आजकल ये ऑब्जेक्टिव में रहेगा, इसलिए मैं थोड़ा इसका डिस्कस करना जरूरी समझ रहा हूँ। अगला सवाल है सोडियम जल के संयोग कर क्या बनाएगा? तो सोडियम सोडियम जल से अभिक्रिया करेगा तो क्या बनाएगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा, एन बनाएगा और हाइड्रोजन उसमें निकलेगी। चलिए अब सवाल बोला है संतुलित कीजिए, तो बिल्कुल आप इसको बैलेंस कर लीजिएगा। आजकल ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में नहीं लिखने दो दो नंबर के लिए आता है, तो बिल्कुल आप इसको बैलेंस कर लेंगे। अगला सवाल देखिए चौदह नंबर, आधुनिक आवर्त सारणी में औरतों की कुल कितनी संख्या है? यानी फिर से वही पीरियड पूछा रहा था, सात ही पीरियड होते हैं, ये रिपीट हो गया ना, ग्यारह में पूछा था फिर बारह में पूछा है। C A O C L two किस यौगिक का प्रचलित नाम है? C A O C L two किस यौगिक का प्रचलित नाम है? तो ये बिरंजक चूर्ण का प्रचलित नाम है। इसका प्रचलित नाम क्या है? बिरंजक चूर्ण।
ऐसे दो ऊर्जा के स्रोतों का नाम लिखिए जो नवीनकरणीय नवीनकरणीय मान, मान माना जाता है या माना जाता है। तो देखिए नवीनकरणीय ऊर्जा उसको बोलते हैं जो आजकल उसको नए में डेवलप किया है, जो परंपरागत नहीं, जो गैर परंपरागत है। तो सौर ऊर्जा को, सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा दो नवीनकरणीय है, इसको हम यूज़ भी बहुत अच्छे से कर रहे हैं। अब सवाल पूछा कि ओजोन क्या है, इसके परितंत्र में इसका सब लिखने वाला क्वेश्चन इसको करा दिया गया है, आप जरूर अपने नोट्स में से रिवीजन कर लीजिएगा। अब एग्जाम अपने पास में है तो बिल्कुल हम इन सब प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। चलिए अब आखिरी क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर देख लीजिए, ये सब लिखने वाला है, मैं सिर्फ ऑब्जेक्टिव कराना था लेकिन मैं पूरा फुल कंप्लीट हम लोग रिवीजन कर रहे हैं क्वेश्चन के साथ में कि आपका दीर्घ भी हो जाए। चलिए अब अब आगे टिक आउट करने वाला क्वेश्चन जो जिसको हम लोग एमसीक्यू बोलते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। चार क्वेश्चन होंगे जिसमें से एक मेरा करेक्ट आंसर होता है। तो पहले कम ही पूछा जाता है, आजकल बढ़ गया है तो ठीक है, लेकिन यही सब क्वेश्चन आज भी मिलते हैं, ऐसा नहीं कि क्वेश्चन खराब है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब पीछे वाला। पूछा कि परिवेट के विखंडन में सी ओ टू जल ऊर्जा देता है, यह क्रिया क्या है? कोशिकीय द्रव में होता है, ये कहाँ होती है क्रिया? साइटोप्ला यानी पूछा है साइटोप्लाज्म में होता है कि माइटोकॉन्ड्रिया में होता है कि हरितलवक में, केंद्रक में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, जल्दी से इसका आंसर कीजिए। तो ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, बी इसका आंसर राइट हो जाएगा। चलिए अब पूछा है कि देखिए कौन सा पदार्थ लेंस में प्रयुक्त नहीं होता, इस क्वेश्चन को कितना बार पूछा गया है। देखिए जल इस्तेमाल हो सकता है, कांच हो सकता है, प्लास्टिक हो सकता है, मिट्टी तो नहीं होगा, तो इसका डी हो जाना चाहिए। चलिए इसका थोड़ा आंसर से देख लेते हैं। जी बिल्कुल दिया है डी, डी नहीं होगा, जहाँ डाउट होगा वहाँ देख लेंगे, बाकी तो आपको आपको पता ही होगा, अपने रिवीजन कर रहे हो तो आपको याद भी हो चुका होगा। अब सवाल है कि किसी किसी बिंब का वास्तविक प्रतिबिंब समान आकार का प्राप्त करने के लिए उत्तल लेंस के सामने वस्तु कहाँ रखना पड़ेगा। देखिए अगर आपको छः इमेज सेक्शन दिया गया है उसको आप जरूर इसको ड्राइंग अभ्यास अभ्यास किए होंगे तो बता पाएंगे इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर हो जाएगा ए, आपको रखना पड़ेगा फोकस पर। आप फोकस पर रखेंगे तो उसका सेम साइज का बिंब मिल जाएगा उत्तल लेंस में। सामान्य दृष्टि से वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी क्या होती है? देखिए न्यूनतम दूरी पूछा जाए तो हमको पच्चीस सेंटीमीटर होता है, तो ये सब पच्चीस पच्चीस ऐसा लग रहा है, लेकिन ध्यान से देखिए दशमलव भी दिया है। लोहा के परमाणु संख्या पूछा है छब्बीस होता है, बाकी आपको सबको याद होना चाहिए चौबीस पर क्या है, तीस पर क्या है, पच्चीस पर क्या है, सब याद रखेंगे। कोई विलयन लाल लिटमस को नीला किया, देखिए लाल को नीला किया तो क्षार होगा, और क्षार का पीएच मान सात से अधिक होता है तो दस हो गया। चलो ठीक है बाबू, थोड़ा आगे हल्ला कर दिया। लोहा के परमाणु संख्या छब्बीस हो गया। कोई विलयन लाल को नीला किया तो क्षार होगा, क्षार का पीएच मान कितना होता है दस होता है। देखिए अगर नीला से लाल करेगा तो हमने ट्रिक बताया अनीला, अनीला, नीला से लाल, तो अम्ल नीला से लाल करता है और क्षार क्या करता है, क्षार कर देता है आपका लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है, ठीक है ना। तो जो क्षार का पीएच मान होता है सात से अधिक होता है, अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है, जो सात पर होता है उदासीन होता है।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर अपना ये छः हो गया, सात देखिए। आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितना है? जब जब भी आपको ग्रुप पूछ रहा है, वर्ग पूछ रहा है तो अठारह होता है। न्यू मॉडर्न पीरियड टेबल में जिसको हेनरी मोसले ने प्रस्तुत किया था तो इसमें अठारह ग्रुप होते हैं, उसको वर्ग बोलिए, समूह बोलिए, अठारह होते हैं। C minus C H O किस का फंक्शनल ग्रुप है बताइए? एल्डिहाइड का है कि एल्कोहल का है? एल्कोहल तो नहीं होगा, एल्कोहल का भी जस्ट हमने देखा था ओ एच होता है, हम सब साथ में करते हैं। चलो हटो हटो हटो। चलिए तो ओ एच कितने एल्कोहल का होता है? इसमें तो ओ एच नहीं है, सी एच ओ है, बताइए फटाफट जल्दी से इसको अपने मन में सोच लीजिए, क्योंकि एक क्वेश्चन तो ऐसा बिल्कुल फंक्शनल ग्रुप से पूछना ही पूछना है बोर्ड को, तो आप भी तैयार रहिए, आपको एक नंबर आपके हाथ में ही रहेगा और बहुत आपको खुशी होगी कि आपने अच्छा प्रिपरेशन करके जाएंगे यहाँ से। आठ का आंसर, चलिए पहले थोड़ा आंसर शीट में देख लेते हैं क्या दिया है इसमें, क्योंकि थोड़ा इधर भी हम लोग जो आपके पास क्वेश्चन बैंक है तो उसमें भी कुछ लड़की बोलती सर गलत है तो गलत सही करने के लिए तो आप पढ़ रहे हैं ना घर पे। आठ का इसमें दिया है, ये बिल्कुल सही दिया है, एल्डिहाइड होता है, एल्कोहल तो होगा नहीं, कीटोन तो होता नहीं है, कीटोन का सी एच ओ नहीं होता है। तो आठ का आंसर क्या हो गया, ये हो गया एल्डिहाइड हो गया, ठीक है। एल्डिहाइड का हमने क्या याद किया, C H O minus C H O. अब पूछ रहा है कि इसमें अगला सवाल नौ नंबर कि <clears throat> निम्नलिखित में कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है, नहीं करता है। तो यहाँ पर जो विद्युत शक्ति का फॉर्मूला आपने तीन तीन पढ़ा है, तीनों में से देखिए कौन सा नहीं है। ये क्वेश्चन को बहुत बार पूछा चुका जा चुका है, तो V square by R D हो जाएगा इसका आंसर नौ। विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं? जनित्र, एमीटर, गैल्वेनोमीटर, मोटर। तो जनित्र कहते हैं, दस का ये होगा जी, बिल्कुल सही है, दस का ये। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लघु परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या होता है भाई? लघु पथन में, लघु पथन के समय विद्युत धारा का मान क्या होता है? तो कम हो जाता है, बढ़ जाता है, स्थिर रहता है, निरंतर परिवर्तित होता है। बताइए फटाफट। तो देखिए लघु पथन और शॉर्ट सर्किट में पूछेगा तो दोनों में सेम होता है, अधिक हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है, दोनों में याद रखिए बढ़ जाता है। लघु पथन पूछे या इसी क्वेश्चन को घुमा के शॉर्ट सर्किट पूछे, ठीक है ना, या अतिभारण में, ओवरलोडिंग में, अतिभारण, ओवरलोडिंग, लघु पथन, इसमें जब पूछेगा तो धारा का मान अधिक बढ़ जाता है, तब ऐसा होता है। चलिए निम्नलिखित में कौन से जैव मात्रा स्रोत का उदाहरण नहीं है? लकड़ी, गोबर गैस। एक क्वेश्चन फिर रिपीट हो गया ना, अभी जस्ट हमने पारा फिर से रिपीट हो गया ये, तो सी हो जाएगा इसका। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, कोई तत्व ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके उच्च गलनांक वाला यौगिक बनाता है तो क्या होगा? तो क्या होता है भाई? कैल्शियम, सिलिकॉन, कार्बन की लोहा। बताइए उच्च गलनांक किसका होता है? कैल्शियम का होता है ना, तो तेरह का आपका ये होना चाहिए। देख लीजिए आंसर दिख रहा है, आंसर शीट, चलिए आंसर शीट दिखा रहा है आपको तेरह।
तेरह ये दिए हैं, बिल्कुल सही दिया है। कैल्शियम होता है, कैल्शियम का गलनांक बहुत हाई होता है। एथेन का आणविक सूत्र सी टू ए सिक्स में कितने कोवैलेंट बॉन्ड है? कोवैलेंट बॉन्ड को हम इंग्लिश में बोलते हैं सहसंयोजक बंधन। कोवैलेंट बॉन्ड पूछ रहा है आपसे तो कोवैलेंट बॉन्ड निकालने का फॉर्मूला देखिए, जब भी ये एल्केन, अगर एल्केन होगा तो सी टू दो दूनी चार दो छः, एल्केन ग्रुप का है ना, एल्केन का ट्रिक होता है दोनों को जोड़ के घटा लीजिए तो छः दो आठ, आठ में से गया सात, ये ट्रिक है एल्केन वाले का, और उसका का डबलिया दीजिएगा और उसका दोनों को जोड़कर एक उसमें जोड़ दीजिएगा। ट्रिक सुनिए, एल्केन समूह का होगा तो दोनों को जोड़ के हाइड्रोजन कार्बन को जोड़िए, छः और दो आठ, आठ में से घटाइए सात हो गया। और एल्किन समूह का है तो सिर्फ दोनों को जोड़ दीजिए, छः दो आठ होगा उसमें। और एल्काइन का है, एल्काइन समूह का है जैसे इसी रहता है, एथाइन रहता है यहाँ पर, तो एथाइन में क्या करते हैं आप, उसमें दोनों को जोड़ के एक जोड़ना होता है, छः दो आठ, आठ में से एक और जोड़ लीजिए तो नौ हो जाता है, उसमें कितना होता है नौ, नहीं उसमें दो कम करना होता है, सॉरी, दोनों को जोड़ कर दो कम कर लीजिए तो छः दो आठ, आठ में से दो गए छः, ठीक है। चलो अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओजोन के अणु में ऑक्सीजन के परमाणु कितना होता है भाई, तीन होता है। वीवीआई क्वेश्चन है ये, क्योंकि ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है ओ थ्री, और ये ओजोन लेयर किससे बचाता है तो हमको अल्ट्रावायलेट अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से बचाता है, यानी पराबैंगनी किरण से हमको बचाता है। मनुष्य के वृक्क तंत्र का भाग है जो संबंधित है, तो वृक्क किससे संबंधित है, तो उत्सर्जन से संबंधित है, कचरा निपटान करता है, शरीर में जितना कचरा बनता है किडनी निकालता है, इसीलिए किडनी का हमको ख्याल रखना चाहिए। देखिए इस क्वेश्चन को हमने वहाँ पढ़ा था ना, दो तंत्रिकाओं के मध्य खाली स्थान क्या कहते हैं, साइनेप्स कहते हैं, यानी सिनेप्स कहते हैं। परागकोश में होते हैं बाह्य दल, अंडाशय, पराकण, अंडप। एक्स दस और आठ, अठारह का आंसर बताइए। सारे क्वेश्चन का जो भी आपको आंसर दिख रहा है उसको जरूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है ना। तो चलिए, विकासीय दृष्टि से हम किससे अधिक हमारी समानता है, तो चीन के विद्यार्थी से एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। मुकुलन अभी हमने बताया था कि हाइड्रा और ईस्ट में मुकुलन होता है, हाइड्रा और ईस्ट में मुकुलन होता है। चलिए अब हमने क्वेश्चन दो हज़ार बारह कर लिया, दो हज़ार तेरह पर चलते हैं फटाफट। चलिए मैग्नीशियम, कुछ है, मैग्नीशियम ऑक्सीजन से अभिक्रिया क्या बनाएगा, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाएगा, क्योंकि जो भी मेटल होगा ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगा धातु ऑक्साइड बनता है। तो मैग्नीशियम मेटल है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड, कॉपर होगा तो कॉपर ऑक्साइड, लोहा होगा, आयरन होगा तो आयरन ऑक्साइड। कहता प्लास्टर पेरिस का सूत्र लिखिए, बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न डाले गए हैं यहाँ पर। देखिए तो प्लास्टर पेरिस कैसे बना था, जिप्सम को गर्म करके, पेरिस शहर में जिप्सम को गर्म करके उसको अधर हीट किया गया था तो उसका बन गया था ये। तो उसका मैं सूत्र आपको दिखाता हूँ। देखिए ये सूत्र है उसका C A S O four into two S two, ठीक है, देखिएगा ना, और हाफ एस टू कर देंगे तो क्या हो जाएगा, वो जिप्सम का सूत्र हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन जो था बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको देखिए ना कहीं ना कहीं आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिल ही जाएगा। हम लोग पूरा करने वाले हैं क्वेश्चन बैंक इस बार, और इस बार हमको रिकॉर्ड तोड़ना है, आप लोग को अच्छा अच्छा स्कोर करना है बोर्ड में, ठीक है। मेहनत करते रहिए लगातार ऐसे ही, सिर्फ क्वेश्चन बैंक पढ़िए, ज़्यादा आपको कुछ नहीं लगाना है, क्वेश्चन बैंक आंसर क्वेश्चन करते रहिए, आपका हंड्रेड में हंड्रेड हो जाएगा तैयारी में, सही सही से बोल रहा हूँ।
चलिए, क्या होता है जब लाल तीर लोहे पर जल वाष्प पढ़ाई करते हैं तो समीकरण दीजिए, तो लिखने का है छोड़ दीजिए, इसको लिखने पड़ेगा, लेकिन इसको समय ट्राई जरूर कीजिएगा। प्रकाश संश्लेषण का समीकरण लिखिए तो उसमें क्या होता है, देखिए सी ओ टू जल और क्लोरोफिल सूर्य प्रकाश दिखाकर तीर का निशान लगेगा, ग्लूकोज बनता है, सी ओ टू और एच टू ओ निकलता है, उसको उसको पूरा समीकरण दिखा दीजिएगा। स्नेल का नियम आपको पता है, स्नेल का नियम आपको पढ़े होंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सबको जरूर कर लेना है। एक निष्क्रिय गैस का नाम लिखिए तो निष्क्रिय गैस तो बहुत है भाई, हलीना थी हिना नेहा और करीना के एक रंग, यानी हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन, ये सब क्या है, जेनॉन, उसमें से कोई एक लिख दीजिएगा। सोडियम के परमाणु संख्या कितना होता है, ग्यारह होता है। निम्नलिखित में समीकरण को संतुलित कीजिए, संतुलित कर लीजिएगा, यही तो है, यही फार्मूला, यही यही समीकरण दे दिया है, चल ठीक ही है, यही प्रकाश संश्लेषण क्वेश्चन था ना, यही समीकरण होता है, यही C O two H two यही लिख दीजिएगा, खाली यहाँ ऊपर तीर के निशान के ऊपर सूर्य प्रकाश लाइट और नीचे उसका मतलब क्लोरोफिल लिख दीजिएगा, काम हो गया। मनुष्य में चीनी का पाचन हमने बताया था, वही इंसुलिन सहायक होता है। गुरुत्वानुवर्तन क्या है, रसायनुवर्तन क्या है, ये केमोटोफ्रिज्म और क्या बोलते हैं इसको, और ग्रेविटी ट्रोपिज्म, सब जो अपने पढ़ा होगा अति अनुवांशिकी चैप्टर है, इसमें क्या बोलते हैं, अपना एक चैप्टर था फिजिक्स का, चौथा चैप्टर है शायद, अनुमान ये नहीं केमिस्ट्री का बायो बायो चैप्टर है ये, अनुवांशिकी चैप्टर में शायद आपने पढ़ा होगा इसमें, नहीं नियंत्रण समन्वय, सॉरी नियंत्रण समन्वय अपने पढ़ा होगा, कंट्रोल कोऑर्डिनेशन अपने पढ़ा होगा, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, नियंत्रण एंड और समन्वय चैप्टर अपने पढ़ा होगा, तो उसमें अपनी सारे क्वेश्चन को जरूर अभ्यास किया होगा, वहीं पर सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। चलिए अब इन क्वेश्चन को मैं दिखा रहा हूँ। प्रेशर प्रेस का सूत्र लिखना है, इसका उपयोग लिखना है। ये ओजोन परत के बहुत सारे, इसमें के सारे क्वेश्चन पूछा ही, आज भी पूछा जाता है, है पुराना लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अब यहाँ आ गए हम लोग, इधर परागण यानी पोलन ग्रेन के बारे में पूछा जा रहा है कि पोलन ग्रेन क्या होता है, वर्षा होने पर इसका प्रभाव क्या पड़ता है, इसको जरूर क्वेश्चन करना है। उत्तल दर्पण अवतल दर्पण के बीच तीन उपयोग लिख देना, बहुत अच्छे क्वेश्चन है। व्यंजक चूर्ण क्या है, एकदम मेंडलीफ, इसमें से कोई क्वेश्चन को काटने लायक नहीं है, आज भी ये क्वेश्चन जिंदा है। नेफ्रॉन का भी फिगर पूछ लेता है बनाने के लिए। चलिए अब हम लाते हैं ग्रुप बी, यहाँ पर जो बहु वैकल्पिक प्रश्न है यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं, एमसीक्यू शॉर्ट में बोलते हैं। तो चलिए कुछ हम एमसीक्यू दिया है, इसको ट्राई करते हैं। पूरा 450 का टारगेट रखिएगा, सारे विषय में आप खाली क्वेश्चन में आप कीजिए, बाकी दस दस दिन में पूरा धुआं कर दीजिए, आपका एकदम आंसर आना ही आना है और आपका एकदम रिजल्ट मस्त होना ही होना है। संगमरमर का सूत्र पूछ लिया था, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट को ही संगमरमर बोलते हैं। ये हो गया। अब देखिए सी माइनस, देखिए तीसरा ग्रुप आ गया ना, हमने जब जब पेपर देखा है हर बार एक क्वेश्चन, पहले था ओ एच अल्कोहल, इसके पहले था माइनस सी ओ एच, तो क्या था मेरा एल्डिहाइड था। अब इसको बताइए क्या है, ये कीटोन है कि अम्ल है कि एल्डिहाइड है कि ईथर है, जल्दी जल्दी। तो ये ऑक्जेलिक अम्ल जो होता है उसका ये है, ठीक है ना, ये ऑक्जेलिक अम्ल का है और ओ एच भी है इसमें, बिल्कुल। प्रकाश संश्लेषण में पूछ रहे सवाल थोड़ा सा, चलिए, पूछ रहा प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन के बाहर, ऑक्सीजन बाहर निकलता है किससे? जल से, सीओ टू से, ग्लूकोज से कि डिओक्टियोजम से? तो ये तो भाई डी तो बिल्कुल गलत है। जल, अब बताइए ऑप्शन क्या होगा तीन का? तो चलिए, ये भी क्वेश्चन को लेटेस्ट पूछा भी गया है आजकल नए नए जब हम पेपर दे रहे हैं ना, बारह, मैं अठारह से बात कर रहा हूँ, जो अपना सिलेबस बदला है उसमें भी सब सारे क्वेश्चन होते हैं। जहाँ पर आपको चालीस क्वेश्चन करना है उसमें भी सब पेपर मिलता है। तो जल से, किससे? जल से। मैग्नीशियम पाया जाता है, बहुत मस्त क्वेश्चन है, क्लोरोफिल में पाया जाता है, ठीक है ना। देखिए कान इधर से पकड़िए उधर से फिर से क्वेश्चन आ गया ना घुमा फिरा कर। हम कब से बात कर रहे हैं कि हम लोग शरीर में जो शुगर का कंट्रोल कौन करता है, तो इंसुलिन करता है। तो इंसुलिन कमी से कौन सा रोग होता है, तो मधुमेह। ऑप्शन में आपको मधुमेह नहीं रहेगा तो कभी कभी डायबिटीज रहता है, यानी शुगर जो बीमारी होती है ये इंसुलिन की कमी से होती है। और ये, ये भी याद रखिए, घेंघा रोग कब होता है? आयोडीन कमी से। जब नमक में आयोडीन की मात्रा कम होता है तो गाइटोर रोग होता है, यानी घेंघा रोग होता है। ये ए और बी दोनों ऑप्शन को ध्यान में रखिएगा, आयोडीन कमी से घेंघा रोग और इंसुलिन कमी से, इंसुलिन कमी से मधुमेह रोग। चलिए, दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? हम कब से बात कर रहे हैं कि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है। बच्चा हल्ला कर रहा है तो उसके लिए थोड़ा माफी चाहेंगे। अगला सवाल देखिए, चलिए अब क्वेश्चन नंबर कितना आ गया अपना? ए, हाँ चलिए छः हो गया, सात देखिए। विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रा क्या होता है? इस क्वेश्चन के ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार इसको पूछा गया है कि विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रा क्या है। क्वेश्चन नंबर कितना है? छः। अब जब भी कमेंट कीजिएगा क्वेश्चन का नंबर ले कीजिएगा। छः का आंसर बताइए, छः का आंसर हो जाएगा आपका वाट होता है। विद्युत शक्ति का ऐसे मात्रक वाट होता है। चलिए, विद्युत बल में तंतु जो होता है किसका बना होता है? विद्युत बल में तंतु का, तंतु किसका बना होता है? लोहे का, तांबा का, देखिए टंग एल्युमिनियम का, टंगस्टन का। तो आठ का आंसर क्या हो जाएगा? सात का आंसर था बी, आठ का आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट कीजिए पहले कमेंट आप। हम लोग वीडियो फटाफट तेजी में लेकर चल रहे हैं। आठ का आंसर बता दीजिए जल्दी से। आठ का आंसर हो जाएगा सी, टंगस्टन का बना होता है। टंगस्टन का रंग बहुत ज़्यादा होता है इसके लिए। चलिए अगला क्वेश्चन है कि नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए हेतु आवश्यक है हीलियम, यूरेनियम, एल्युमिनियम और क्रोमियम। नौ का आंसर कीजिए। नौ का आंसर सी होगा, यानी आपका आंसर हो जाएगा इसमें यूरेनियम। सबसे भारी धातु भी होता है। ग्लोबल वार्मिंग किसके लिए उत्तरदायी है? तो सी ओ टू। ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सा, जब मैं आज बच्चों को बताया था कि इस क्वेश्चन को जो आजकल मौसम में उष्मन बढ़ता है और उष्मन को हम लोग ग्लोबल वार्मिंग भी बोलते हैं, तो मौसम में गर्मी बढ़ रहा है तो ये क्या है? सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड के कारण होता है। तो दस का सी हो जाएगा। हाँ बिल्कुल सही है। चलिए इस क्वेश्चन का जब हमने शायद इक्कीस या बीस का क्वेश्चन जब कर रहे थे तो ये क्वेश्चन मिल गया था। तो देखिए यहाँ भी पूछा गया, वहाँ भी क्वेश्चन पूछा गया है। अब देखिए पूछा कि लिटमस विलयन बैंगनी रंजक होता है, निम्न में किससे निकलता है? तो आपने पढ़ा हुआ कि ये लाइकेन पौधा एक होता है, उससे निकलता है ये। तो ग्यारह का ए होना चाहिए। चलिए मैं आंसर शीट भी मिला ले रहा हूँ। ग्यारह का ए दिया है, ठीक है।
अब अगला प्रश्न है अपना बारह नंबर कि जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पाद बनता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करेगा तो क्या बनेगा? इसको पहले तो आप इस इक्वेशन को लिख लीजिएगा और फिर ट्राई कीजिएगा तो आप इसका राइट आंसर आप निकाल पाएंगे। ऐसे मैं फिलहाल आंसर की बता देता हूँ आपको। इसका आंसर होना चाहिए डी। क्या होना चाहिए? डी। सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करके बनाएगा N A two Z N O two plus H two, hydrogen निकलेगा उसमें से। किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? तो उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है और जल का भी, शुद्ध जल का भी पीएच मान सात होता है। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, एक्स आई भी चौदह नंबर क्वेश्चन कि बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो N H C O three होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। एक्वारेजिया बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि एक्वारेजिया में यानी अम्ल राज में, इसको अम्ल राज भी बोला जाता है, तो अम्ल राज में जो होता है हाइड्रोजन एच सी एल और नाइट्रिक अम्ल का जो अनुपात होता है three is to one ratio होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए आज इसको भी रिपीट किया गया, मतलब आप इतना ही कर लेंगे ना तो आपको मैं बोल रहा हूँ ना कि नहीं छूटे क्वेश्चन। बाइनरी फिजन, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, द्विखंडन को, बाइनरी फिजन किसमें होता है? तो अमीबा में होता है। किसमें होता है? अमीबा में होता है। अब चलिए फूल में, फूल में, फूल में नर प्रजनन अंग हो, होता है, पुंकेसर में होता है। कहाँ पर होता है? पुंकेसर में। अब बात देखिए अंडप, वर्तिका और वर्तिकाग्र जो जितने हैं ये सब ये स्त्री वाले हैं, नर मादा वाले हैं। अंडाणु निषेचित, अंडाणु निषेचित होता है योनि में, गर्भाशय में, फिलोपियन ट्यूब में और अंडाशय में। तो ये फिलोपियन ट्यूब में होता है। देखिए यूट्रस और योनि में, सिर्फ योनि में अगर बीज चला गया तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, जब तक फिलोपियन ट्यूब में नहीं जाएगा वहाँ पर, वहीं पर जाकर फर्टिलाइजेशन होता है। और बच्चे का मतलब जो भी बच्चे जन्म का प्रक्रिया होती है तो पहले फिलोपियन ट्यूब में जाएगा, जब तक नहीं जाएगा तो, तो उसका निषेचन नहीं हो पाएगा, क्योंकि अंड जो ओवम होती है, जो अंडाणु होता है, अथी मादा का जो हार्मोन अथी होता है, सेक्स हार्मोन होता है, वो गति नहीं करता है, वो फिलोपियन ट्यूब में स्थिर होता है, वहाँ चल के जाता है नर हार्मोन, जाकर फिर दोनों आपस में मिलकर आपस में संलयन करते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं फ्यूजन या फर्टिलाइजेशन। ठीक है, तो सत्रह अठारह का हो जाएगा आपका। एक बार आंसर भी मिलाते चल रहे हैं हम लोग। अठारह का आंसर दिया गया है इसमें सी। ठीक है, फिलोपियन ट्यूब या इसको हम लोग अंडवाहिनी भी बोलते हैं, ठीक है ना। अवतल लेंस का आवर्धन, आप इसको इतना बार पूछा है, पूछिए मत, भी बताइए ये ये भले ऑप्शन चेंज किया, इधर उधर किया है, लेकिन पूछा ही पूछा गया। उन्नीस नंबर का आंसर हो जाएगा अट्ठारह का सी, उन्नीस का डी, बिल्कुल सही दिया है। और एक बच गया अपना बीस। गोलीय दर्पण में फोकसांतर और वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध क्या होता है? तो आर बराबर टू एफ हमने पढ़ा होगा, आर बराबर टू एफ, तो यहाँ पर आर बराबर टू एफ ऑप्शन यही में दिया है। तो बीस, बीस का देखिए, तो बीस का आंसर हो जाएगा ए और सी। तो क्वेश्चन सर क्या उमर सीट में हमको दोनों भरना पड़ेगा? नहीं, ऐसा क्वेश्चन अब नहीं पूछा जाता, ये क्वेश्चन दो हज़ार तेरह का है। अब आपसे एक ही दोनों में से रहेगा, या तो ये रहेगा या तो ये। तो आर बराबर टू एफ या ए बराबर आर बाई टू, दोनों आप याद रखेंगे, ठीक है ना।
तो अब क्या कर रहे हैं, थोड़ा बच्चों का अब कोचिंग का टाइम हो गया, तीन बज गया है, तो हम लोग तीन साल के पेपर किया हमने, ग्यारह किया, बारह किया, तेरह किया, और चौदह पंद्रह को हम लोग अगले नोट्स में करेंगे, ठीक है।